आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so today our question is find limit x tends to 0 sin x की power n whole upon में sin x की whole power of m where m comma n belongs to positive integer is equals to ठीक है तो m और n हमारे क्या है पॉजिटिव इंटीजर को बिलोंग कर रहे हैं और हमारा ये क्या है limit x tends to zero sine x की whole power of n whole upon में sin x की होल पावर ऑफ़ m ठीक है तो देखो हमारे पास इसकी एक प्रॉपर्टी होती है। प्रॉपर्टी क्या होती है कि अगर limit x tends to zero है और साइन एक्स अपॉन एक्स है तो इसकी वैल्यू वन के इक्वल होती है, राइट? ये वैल्यू वन के इक्वल होती है तो यहाँ ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा limit x tends to zero. हम क्या करते हैं यहाँ पे x की पावर n से मल्टीप्लाई कराएँगे और डिवाइड कराएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे पहले तो करते थे x की पावर n होल अपॉन में साइन x की होल पावर ऑफ़ m, ठीक है। हम क्या करते हैं x की पावर n से मल्टीप्लिकेशन कराएँगे तो डिवाइड भी कराना पड़ेगा बैलेंस करने के लिए। इसी तरह x की पावर m से मल्टीप्लाई कराएँगे और डिवाइड कराएँगे, ठीक है। तो यहाँ से ये वैल्यू क्या आ जाएगी, ये वैल्यू आ जाएगी limit x tends to zero, ये हो जाएगा साइन x की की पावर n होल अपॉन में ये वाला x की पावर n यहाँ ले लेंगे, ठीक है, इनटू में अब ये क्या हो जाएगा, ये x की पावर m होल अपॉन में क्या हो जाएगा साइन x की होल पावर ऑफ़ m। इसको ऐसे सेट कर लिया। अब हमने डिनोमिनेटर में x की पावर n लिया तो हमारे पास रिमेनिंग न्यूमरेटर में x की पावर n बचा और न्यूमरेटर का x की पावर m ले लिया है तो डिनोमिनेटर का x की पावर m रिमेनिंग बचेगा, ठीक है। तो यहाँ से ये आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसको अरेंज कर देंगे, ठीक है, इसको सेट करेंगे। तो ये हो जाएगा limit x tends to zero, ये हो जाएगा साइन x की पावर n होल अपॉन में n इंटू यहाँ पे भी हम क्या लिखेंगे limit x tends to zero, ये इसको हम लिख सकते हैं x अपॉन साइन x की होल पावर ऑफ़ m लिख सकते हैं, राइट, लिख सकते हैं। और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा limit x tends to zero x की पावर n अपॉन x की पावर m, ठीक है, ये आ गया। अब देखो यहाँ से x, जब भी हमारे पास देखो क्या होता था कि यहाँ पे x, यहाँ पे x है, ठीक है, अब यहाँ पे यहाँ पे तो x की पावर n है, तो यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि अगर x हमारा टेंड्स टू ज़ीरो है तो x की पावर n भी टेंड्स टू ज़ीरो होगा, राइट, ठीक है। कोई भी वैल्यू जो जीरो की तरफ टेंड कर रही है, बहुत स्मॉल वैल्यू है, उसकी पावर हम बढ़ाते जाएँगे तो वो और स्मॉल होती चली जाएगी, वो भी जीरो की तरफ टेंड करती चली जाएगी। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि limit X की power n tends to zero sine x की पावर n होल अपॉन में x की पावर n, ठीक है, इसको हम लिखेंगे x की पावर n और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये अंदर पावर के अंदर ले जाएं तो limit x tends to zero x upon sine x की होल पावर ऑफ m, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा limit x tends to zero, इसको इसको न्यूमरेटर में जाएंगे तो पावर माइनस m हो जाएगी, तो ये हो जाएगा n माइनस m, राइट, ठीक है, तो ये आ गया। तो अब ये वैल्यू तो क्या आ गई, वन आ गई, ये भी अपना वन की पावर m क्या हो गया, वन आ गया, ठीक है, वन की पावर m, और ये क्या आ गया, इसमें अभी लिमिट नहीं लगाई है, ये limit x tends to zero x की पावर n माइनस m है, ठीक है, तो यहाँ से ये आ गया। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन की पावर m is one, तो यहाँ पे ये सॉल्व होके limit x tends to zero x की पावर n माइनस m आ रहा है। अब इसके इसको सॉल्व करने के हमारे पास तीन केसेस बनेंगे। पहला केस क्या होगा कि if n is greater than m, अगर n हमारा ग्रेटर देन m है तो n अगर m से बड़ा है तो इस पावर पॉजिटिव होगी, और जीरो की पावर पॉजिटिव क्या होती है, जीरो होती है, तो लिमिट क्या हो जाएगी, then limit is equals to zero हो जाएगी, ठीक है। और दूसरा क्या होगा कि if n is equals to m, अगर n m के इक्वल है तो n माइनस m यानी n माइनस n क्या हो गया, जीरो, x की पावर जीरो वन, तो ये तो कांस्टेंट हो गया, तो limit x tends to zero one क्या होगा, वन, तो देन लिमिट क्या आ जाएगी, वन के इक्वल आ जाएगी, ठीक। और थर्ड क्या हो जाएगा कि if n is less than m, यानी m ग्रेटर हो जाए m से तो ये नेगेटिव हो जाएगा, और नेगेटिव होने की वजह से ये डिनोमिनेटर में चला जाएगा, राइट, नेगेटिव होने की वजह से इसको हम पॉजिटिव बनाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, limit x tends to zero negative, ठीक है, तो इसको पॉजिटिव बनाने के लिए इसको पावर को नीचे ले जाएंगे तो पावर n माइनस m, अब ये क्या हो गई, पॉजिटिव, ठीक है, अब ये पॉजिटिव हो गई, अब यहाँ पे ये पॉजिटिव पावर है और नीचे जीरो लगेगा तो ये इनफाइनाइट की इक्वल आ जाएगी, तो लिमिट इनफाइनाइट आ जाएगी when n is less than m हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीन केस बनेंगे। तो यहाँ से हम अपना ऑप्शन मैच कराते हैं, देखते हैं, one when n is less than m, when n is less than m तो इन्फिनिटी तो रॉन्ग हो गया, zero if n is equals to m, n is equals to m then one, right, और zero if n is greater than m, n is greater than m पे लिमिट क्या है, जीरो, तो ये ऑप्शन तो करेक्ट हो रहा है, तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो रहा है, लास्ट ऑप्शन डी करेक्ट हो रहा है, ठीक है, तो ऑप्शन फोर्थ हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, thank you.
Class 6 to 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।